Alpha beta be the roots of the equation x square minus six x minus two equals to zero और ए एन डिफाइन है और यहाँ a ten a eight a nine के टर्म में एक एक्सप्रेशन है, इसको कैलकुलेट करना है। तो सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट से काम चलने वाला नहीं है, और साथ में जो रूट्स हैं इसके वो फैक्टर से भी नहीं आने वाले हैं। तो alpha beta six plus minus thirty six और ये एट बाई टू, तो ये तो थ्री हो गया, टू से डिवाइड किया, ये फोर्टी फोर है तो फोर बाहर, तो फोर का स्क्वायर रूट टू, तो ये भी कट जाएगा और अंडर रूट एलेवन बच जाएगा। मीन्स एक three plus under root eleven ले लें तो एक three minus under root eleven. जो एक्सप्रेशन है a to the power a ten two into eight by two into a nine, alpha के टर्म में लिखें, अल्फा बीटा के टर्म में, तो alpha to the power ten minus beta to the power ten और minus two alpha to the power eight minus beta to the power eight by alpha to the power nine minus beta to the power nine. ये एक्सप्रेशन है। अल्फा बीटा का वैल्यू पुट करें, पुट करने से पहले थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Alpha to the power eight common आ रहा है तो अल्फा स्क्वायर माइनस टू बच रहा है, यहाँ से minus beta to the power ten eight common आ रहा है तो यहाँ पे बीटा स्क्वायर बचेगा और माइनस माइनस प्लस माइनस चला गया तो ये पे माइनस टू। ये अगर नाइन रहता दोनों तब तो आसान होता, तब तो आसान होता कि कट जाता, नहीं है इसका मतलब पुट करने के बाद ये सॉल्व होके कटेगा। और alpha to the power eight से अल्फा टू दी पावर नाइन ही बनाना है तो हम पुट नहीं कर रहे हैं, इस इसी को कैलकुलेट कर रहे हैं सिर्फ। अल्फा स्क्वायर, अल्फा आपने लिया three plus under root eleven, nine plus eleven और six root eleven minus two, और इसको भी ऐसा मैंने जो सोचा है उसके अकॉर्डिंग सिर्फ इसको तो रहे कि एक बीटा इसमें से आ जाए और एक अल्फ़ा इससे आ जाए ताकि काम बन जाए। तो नाइन माइनस तो प्लस हो जाएगा, स्क्वायर करेंगे तो, और six root eleven minus two by इसको नीचे एज इट इज रखते हैं, alpha to the power nine minus beta to the power nine.
यहाँ से कितना ट्वेंटी माइनस टू एटीन, तो एटीन में से सिक्स कॉमन जाएगा, तो सिक्स कॉमन आ जाएगा तो alpha to the power eight और ये आएगा three plus under root eleven. Similarly यहाँ भी twenty minus two eighteen, eighteen में से सिक्स जाएगा, ये भी सिक्स कॉमन है ही, तो three minus under root eleven और alpha beta to the power eight था ही, तो एक बीटा मिल गया, जो सोचा था वो काम हो गया। इसका मतलब सिक्स कॉमन आएगा और ये क्या है पूरा अल्फा है, तो alpha to the power nine हो जाएगा। ये क्या है एक बीटा है तो beta to the power nine हो गया, और नीचे two alpha to the power nine beta to the power nine और ये टर्म कट जाएंगे, थ्री बचेगा और थ्री ऑप्शन ए में है।